आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Everyone, in this question we have to choose the correct adjective to complete the sentence. यहाँ पर हमें राइट एडजेक्टिव फिल करना है गिवन ब्लैंक में। सेंटेंस क्या है? Rashi can be blank at times, I could not trust her. यहाँ पर बात हो रही है कि मैं उसे ट्रस्ट नहीं कर सकता था, है ना। क्यों ट्रस्ट नहीं कर सकता था? क्योंकि वो कैसी हो जाती है कई बार, वो हमें यहाँ पर बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं क्या क्या हमें गिवन है वर्ड्स। कैरिस्मेटिक, कैरिस्मेटिक नहीं होगा। कैरिस्मेटिक का मतलब तो होता है चार्मिंग, है ना, अट्रैक्टिव, फैसिनेटिंग। सो चार्मिंग हो जाती है तब भी ट्रस्ट नहीं कर सकता था, ऐसा तो नहीं होगा। नेक्स्ट है इंट्रोवर्ट, इंट्रोवर्ट भी नहीं आएगा। इंट्रोवर्ट होता है बहुत ही शाय पर्सन, ठीक है, इसको आप कह सकते हो अ शाय पर्सन, जो ज्यादा अपनी फीलिंग्स किसी के साथ शेयर नहीं करता। नेक्स्ट है डीवियस, यस ये हमारा यहाँ पर राइट वर्ड है। डीवियस का मतलब होता है डिसऑनेस्ट, डिसीटफुल, मतलब कभी कई कई बार ना वो डिसऑनेस्ट हो जाती है, वो मतलब धोखा दे देती है, इसलिए उस पर ट्रस्ट नहीं कर सकता था। सो राइट आंसर हमें मिल गया। नेक्स्ट है एक और वर्ड है एग्जल्ट, ये भी नहीं होगा। एग्जल्ट का मतलब होता है बहुत ज्यादा खुश होना, ठीक है, टू बी एक्सट्रीमली जॉयफुल। सो यहाँ पर ये भी इसका राइट आंसर नहीं है। राइट आंसर हमें ऑलरेडी मिल चुका है ऑप्शन नंबर थ्री में, that is devious. I hope you get it. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।